हे तो गाइस, तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों को एक बार फिर से एक और नए Video में, एक और नए इंटरेस्टिंग ब्लॉग में। तो चलिए आज का ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। तो फ़िलहाल अभी के लिए बात ऐसी है कि हमने पहले आप लोगों को दिखाया था कि जो मुर्गी का बच्चा होता है वो हमने लेके आया था और घर में पाल रहा था, तो किस तरीके के क्या कुछ है सब कुछ आगे आप लोगों को एक Video में दिखा चुका हूँ। तो वो जो मुर्गी का बच्चा है वो थोड़ा बहुत बड़ा हो चुका है और हमने घर में अभी के लिए फ़िलहाल और जो पचास मुर्गी का बच्चा है वो लेकर आ गया हूँ। तो वो किस तरीके के हैं क्या कुछ सब कुछ आगे आप लोगों को दिखाते हैं और उन सभी को कहाँ पर रखा है और जो बड़ा हो गया है ना मुर्गी का बच्चा उनको कहाँ पर रखा है सब कुछ आगे आप लोगों को दिखाते हैं। तो क्या कर रहा है सब कुछ, जो मुर्गी का बच्चा है किस तरीके का है, छोटा छोटा इत्तू सा, तो सब कुछ आगे आप लोगों को इस Video में दिखाते हैं। तो फिलहाल आप लोग ये जो मुर्गी का बच्चा है आप देख सकते हो, आप लोग देख सकते हो कि किस तरीके का है, क्या कुछ है, सब कुछ आपके सामने है। तो मैं और भी अच्छे से आप लोगों को दिखाने का कोशिश करता हूँ। रुको, तो मैं घर के अंदर नहीं जाऊँगा क्योंकि जो मुर्गी का बच्चा है वो बाहर आ जाएगा, तो इसलिए मैं यहाँ से थोड़ा सा फोकस करने का कोशिश करता हूँ। तो ये देखो, ये आप लोग देख सकते हो कि ये सारे जो मुर्गी का बच्चा है आप लोग देख सकते हो कि किस तरीके से क्या कुछ कर रहा है, खेल रहा है, खा रहा है। तो देखो इत्तू सा है, छोटा छोटा सा। यहाँ पर जो पचास मुर्गी का बच्चा है तो आप लोग देख सकते हो। और वो जो बड़ा बड़ा मुर्गी है तो देख लो, मुर्गी का जो बच्चा था जो हमने पहले लेकर आया था वो सारे इतने बड़े हो गए हैं, तो और भी बढ़ेगा ये। और इनको अभी फ़िलहाल कंटिन्यू खाना दे रहे हैं, तो आगे आप लोगों को दिखाएंगे कैसे क्या कुछ होता है क्या नहीं। और ये सारे तो इतने क्यूट लग रहे हैं ना, मतलब आप लोगों को क्या ही बताऊँ, इतना छोटा छोटा सा देखो कितना अच्छा लग रहा है, आप लोग देख ही सकते हो। तो गाइस फिलहाल आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी एक और नए Video में एक और नए इंटरेस्टिंग Vlog के साथ। तो तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, हंसते रहिए और हमारा Video को देखते रहिए। Tata bye bye.